कुसा वादा विर्मनी सिख्खा पदंग्समादियामी बराही खतरनाग प्रशन है और ये प्रशन मुझसे एक वेटी ने पूछा ऐसे तो ये राजीतिक और कूटनीतिक ज़्यादा प्रशन है और वहवारी कम है यानि कि इसके जवाब देने से ही राजनीति या ये कहें कि गंदी नीती या ये कहें कि घटिया नीती या ये कहें कि बलकुल उत्वच और छोटी और नीच नीती आरंब हो जाती है दरसल मास को खाना या ना खाना या मास के वारे में बात करना इतना ज़ादा परिचारित है कि बुद्ध की जो मूल बात है लोग उसको भूलके बुद्ध के उपर अटैक और हमला कर नासूर कर देते हैं यानि कि वो समझेंगे नहीं, बस पुरानी जो मानेता जो भरी हुई हैं कूट-कूट के या जो दिमाग के अंदर डाला गया है, उसको लेकर बुद्ध की विचार धारा पर बुरी तरह से हमला कर देते हैं, बुद्ध ने मास के वारे में बुलकुल इस परश्ट बताया हु है, क्या बताया हुआ है, कि आपने किलिंग नहीं करनी है, आपने किसी को मारना नहीं है, जब मारना नहीं है तो लोग कहते हैं, जब मारना नहीं है तो मास कैसे खा सकते हैं, इसमें कंटरडिक्शन है, दरसल अगर कोई मरा हुआ जीब है, जैसे कटा हुआ पेड है तो फि उसके चोंस से मास या पंजे से मास छूट गया या कोई जानवर, शेर वगेरा ने कोई शिकार किया या कहीं किसी ने जानवर को मारा और वो मार के पढ़ा हुआ है और छोड़ के चला गया तब वो जीव नहीं है आप उसको फिर हत्या नहीं कर सकते तो उसके अंदर कुछ नहीं है, फिर वो मिटी है, आपको यकीन नहीं होता, तो आप उस मास के टुकड़े को वहाँ कुछ देर तक पड़ा रहने दीजिए, कुछ देर का मतलब है 12 गंटे, 24 गंटे, 36 गंटे, 48 गंटे, 32 गंटे, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 6 दिन, आप देखेंगे कि उसमें से बहुत जल्दी प्रोटीन है वो, तो उसके अंदर से बहुत जल्दी डिके होने लगता है, वो शड़ने लगता है उसके अंदर कीड़े भी पड़ सकते हैं चीटिया आ सकती हैं और उसमें बदू आने लगती है और वो धीरे-धीरे-धीरे पानी उसका अलग भैजाता है जो पानी है वो उपर उड़ जाता है धीर-धीरे जमीन उसको सोख लेती है चीटियां सो खा जाती है फिर वहां कुछ नहीं बसता अगर हड़ी हो तो सिर्फ हड़ी बचेगी वो भी छोटे-छोटे जो कीड़े हैं वो इतना साफ कर देता है कि हड़ी पुरी चमकदार सीसे में रखने लाइक, जड़न लाइक हो जाती है तो बुद्ध ने मास के वारे में बुलकुल इसपस्ट कहा है कि भिक्कु अपनी कोई इक्षा जाहरी नहीं कर सकता खाने में, जब वो जाएगा, क्योंकि अगर वो इक्षा जाहरी करेगा तो फिर वो भिक्कु नहीं है, भिक्कु की कोई इक्षा नहीं होती तो जिस दरवाजे पर जाता है और जिस दरवाजे पर जाके वो धम पढ़ाने के बदले खाना लेता है तो उसको खाने में कुछ भी मिले वो यह नहीं कह सकता कि मैं यह नहीं खाता या वो नहीं खाता उसको सब चीज खानी पड़ेगी और जो दिया गया है उसमें चाहे मास हो, चाहे उसमें अंडा हो, चाहे उसमें सबजी हो, चाहे उसमें पानी हो, चाहे उसमें ज़्यादा लवन हो यानि कि नमक हो या ज़्यादा उसमें मिर्च हो, वो मना नहीं कर सकता क्योंकि उसकी जीब का स्वाद खतम हो चुका है अगर उसके मन में या उसकी जीब का स्वाद है तो फिर वो भिक्कू नहीं है क्योंकि उसकी तो अभी एक्छाय बाकी है तो भिक्कू कहां से हुआ हो तो इसलिए कुछ भी खाने का अगर वो उसे मिलेगा उसे ले के आना पड़ेगा और चुकि उसे खाना मिलके खाना है पांच भिक्कों है तो पांच मिलके खाएंगे आसपास अगर बिहार है तो सारे लोग बिहार में खटे होंगे जैसे कोई चीजी mix की जाती है अच्छी तरह से और mix करने के बाद में फिर उसको खाना खाता है तो सारे खानों के जितने taste हैं वो खतम हो जाते हैं एक taste पूरे खाने का मिल कि आता है जिसको वो गरण नहीं करता सिर्व उसको जानता है तो उसको ये पता ही नहीं रहता कि जो लेके आया है वो खाना जो बेहार में खा रहा है उसमें मास है या नहीं है जो भी है उसके लिए वो भोजन है तो बेसिकली वो ना वो मासाहरी होते हैं ना वो साखारी होते हैं वो होते हैं भोजनहरी उनको इतना खाना चाहिए कि 24 गंटे जीने के लिए उन्हें पर्याप को कम हो जाय, कोई दिक्कत नहीं वो उसमें सबर कर लेते हैं के वार भूके भी रहते हैं वो उनकी विपास्рав साद्रा से प्रेक्टिस होती रहती है ये पूछना कि भिक्कू मासख खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं उपासक अपने तरह से सोच के सोग करता है उपासक सोचता है मास्क की बड़ी बड़ी बोटियां है हाथ में हैं और वो मास्क को छील छील के खा रहा है ऐसे ही वो imagine करता है कि भिक्कु भी खा रहा है भिक्कु का खाना अलग तरह का होता है वो सारे खाने को ऐसे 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 करके mix कर लिता है उसे पता नहीं होता क्या खा रहे इसलिए ये सवाल के वो खा सकता है या नहीं खा सकता है ये बहुत छोटा सा सवाल है मगर इसकी राजनितिक प्रणाम इसके कूटनितिक प्रणाम या इसके खराब नीतिक के प्रणाम या इसके पाप नीती के परणाम लोग अपने हिसाब से इस्तमाल करते हैं क्योंकि बुद्ध ने पिलिंग के लिए मना किया मास के लिए हुने कुछ नहीं कहा तो बाद के लोगों ने प्रचार किया कि देखो बुद्ध ने मास के लिए मना नहीं किया और अब हम मास भी नहीं खाएंगे यानि कि वो मरे हुए का मास भी नहीं खाएंगे इसको तयार मास बोलते हैं जो अपने आप मर गया वो तयार मास होता है वो तो एक तरह से एक भुज्य पदात होता है उसको जानवर खाएं, जीब खाएं या उसको मनों से खाएं उसको फिर नहीं पड़ता क्योंकि जो मना था वो मर गया अब वो मिट्टी है तो बात के लोगों ने बुद्ध को डाउन करने के लिए ये पचार किया कि हम मास में नहीं खाएंगे जबकि वो सबसे ज़्यादा मास खाते थे उन्होंने इसको सेक्रिफाइस किया बलिदान किया और लोगों के दिमाग में और जहन में ये बाट जाली कि देगों मास नहीं खाते बुद्ध नहीं तो मास के लिए कभी ना हाँ कहा ना कहा ना उन्होंने मना किया और ना उन्होंने हाँ कहा, वो जवाब नहीं देते, मगर हम clear कहते हैं कि हम मास नहीं खाएंगे, और ना के वना मास नहीं खाएंगे, हम जो जानवर पहले खाते थे, उनकी हम पूजा भी करेंगे, उनको हम मानेंगे लिए, तो लोगों को इस बात पर मास रूप से त्यार कर के और ज़्यादा फरक पड़ा, तो मास एक राजनितिक हत्यार बन गया, और राजनितिक हत्यार बनने से लोगों के मन मस्तिक्स में डाला गया, कि जो मासाहारी होते हैं, वो बुरे होते हैं, और जो साकाहारी होते हैं, और जो मासाहारी बुरे कैसे हो सकते हैं, ये जो जी आपने तक लेते हैं, हमारा जो गाल है अन्दर, ये सारा गाल है, ये मास्का बना हुआ है। इस प्राजनीता में के दिए उसको ध्यार नहीं देते हैं। ये राजनिती या कुटनिती या तुशनिती बाद में लोगों के जर्मानस में डाली है। चम्ले का सामान मत इस्तमाल करो, मगर चम्ला लेके खुद चले हो। पूरे सरीर में सबसे बड़ा जो और्गन है वो इसके नहीं चम्ला है। चम्डे का मरत सामा ले जाने में दिक्कत है, चम्डे का जीवत सामा ले जाने में कोई दिक्कत नहीं है, ये तुछनीती है, पूरे सरीर मास का बना हुआ है, आदमी उंगली को पीता है, दूसरे को किस करता है, किसी को प्यार करता है, तो मास से मास टच होता है, आपके लिप से दूसरे की इसकिन टच होती है हम दिन रात अपनी पत्नी को या अपने बच्चे को या छोटे बच्चे को या किजी दूसरे बच्चे को प्यार करते हैं, हम जानवर को भी प्यार करते हैं किस भी करते हैं, लाको अजार फोटो है पिच्चों में ऐसा है, देखा है आपने, ये कोई छुपी भी बात नहीं है, हम मास से मास को खूप टच करते हैं, बड़ा आनंदित होते हैं, बहुत ज़्यादा प्रसंद होते हैं, मगर हम मरत मास से, अगर चमने कोई हो तो उससे घ्रना करते हैं, ये तुप्छ नीती है, राज नीती तो नहीं कहेंगे, क्योंगे राज आओ तो की तो अच्छी नीती होती है, ये तुप्छ नीती है, घट्या नीती है, जो मन मस्तिक्स में बैठाई हुई है, इसलिए जो लोग ये कहते हैं, अरे भिक्कु तो मास खाता है, भिक्कु कभी मास नहीं खाता, बिहार एक जगे है जहां आपने या बिहार एक आराम है या राम है जहां आपने रमना है और वहां आप रमिये भोजन बीच में नहीं आता मन उससे के मन को सुद्ध करने में उसका भोजन बीच में नहीं आता तिलिंग आती है आप किसी को मारेंगे तो मन सुद्ध नहीं अगर कोई मरा हुआ मास है और उसे आप घरल करते हैं जानके करें या अन्जाने में करें उससे आपके मन में अशुद्धी नहीं आएगी ये नियम भिक्लों के लिए हैं मगर पबलिक के लिए तो नियम सारे खुले हुए हैं क्योंकि लुटख होते थे, सिकारी होते थे उस समय शिकार करते थे आम आदमी जंगल में मास के लिए जामरों को मारता था, अंडे खाता था वो सारा काम वो करता था उनके लिए नियम नहीं है हाला कि सब के लिए कहा है कि पंसिल अपना होगे तो मारोगे नहीं उसका फैदा होगा मगर जो लोग नहीं अपनाना चाहते है उनके लिए बुद्धने कोई इस्टिकमी नहीं नहीं बनाया कि भई अगर यह क्लिंग करता है माता है तो यह आदमी अच्छा नहीं है या ये ऐसा आदमी या वैसा आदमी है वो भी अपने पाप करम को जब चाहे जब दूर कर सकता है जब जिसको समझ में आ जाए तो मादना नहीं है अनंतो सारे जीप कभी न कभी तो मरेंगे जो समंदुर में मचलिया है वो एक दिन मरती है फिर नई आती है जो जंगल में जानवर हैं वो सारे मरते हैं फिर नई आते हैं जो घरों में पालने वाले जनवर हैं वो भी मरते हैं और मरने के बाद में वो भी और भी उत्पन होते हैं जो मरे हुए जीव में उसको त्यार बोला हुआ है आप किसी जीव को काटे हैं या अपने आप मरें संख्या तो उतनी रहेगी क्योंकि अगर हजार जानवर आपके पास है तो हजार मैंसे आपने अगर 400 जानवर काट दिया तो 600 रहे दे गया और हजार मैंसे अगर 400 अपने आप मर गया तो भी 600 रहे गया तो आप अगर इंतियार कर सकते हैं क्यों जब अपने आप मरे तब उसको खाया जाए तब उसकी खाल का अस्तमाल किया जाए तब उसकी हड़्ियों का अस्तमाल किया जाए तो बहतर है यही बुद्ध ने कहा है, काटने के आउशकता नहीं, क्योंकि काटोगे तो आपको पाप लगेगा, आपके अंदर एक negative feeling आएगी, जो आपको खतम कर देगी, आपको नुकसान देगी, तो इंतियार कीजिए, तो पुराने समय में, बुद्ध के बाद में, जब जानवर अप सबसे ज़्यादा खाल होती थी, वो सबसे अमीर होता था, तो भी खाल ओडने के बिछाने काम आते थी, जो साधना करने वाले, तपश्या करने वाले लोग हैं, वो ठंडे इलाकों में खाल को ओड़के चलते थे, आम आदमी खाल को ओड़के चलता था, आज भी ठंडे एर बनते थे जिसमें दही या सरवत या बाद में शराब भी उसमें डटाने लगे और अरब के जैसे कंट्यों में तो खाल के ही बैक कहां सूरज की गर्मी 50 डिग्री से भी उपर जाती थी वहां तो पानी उड़ जाता था तो अपने पानी को बचाने के लिए सारे यात्री खाल के ही बैक बनाते थे और मस्क तो आप जानते होंगे यह मस्क क्या होती है जानवर पूरा पूरा जो मर जाता है तो उसको सिर्फ गर्दन से उसका मास निकालते हैं और पीछे से निकालते हैं दो छेद उसमें रहते हैं उसके जो पैरों की खालो होती है उसको बांध देते हैं और वो मस्क बन जाती है और उसमें 200-200 लीटर तक पानी आता है ये तो अभी 10-15-20 साल तक भी पूरे भारत में चलता था एक आदमी सफाई करने के लिए जाड़ू लेके नलियों में आगे जाता था नालियों में और एक मस्क का पानी लेके पीछे-पीछे चम्रे में आता था और जब कभी शादी और बया होते थे तो मस्क मैन जो होता था जो मस्क वाला आदमी होता था तो उसको कहते थे कि हमारे यहां पानी भजाना चार्ट अब तो वो मस्क में नल से पानी हेड़ पप से पानी लाता था भरके या ताराब से और उसको डाल जाता था किसी बरतन में और उसका पैसा लेता था तो चमडे में आया हुआ पानी या चमडे में आया हुआ सर्बत सब लोग इस्तमाल करते थे तो उसमें कहीं कोई दिक्त नहीं थी और जो साइबरिया के ठंडे एरिया है या लेल दिद्दा के ठंडे एरिया है उसमें जो भेड को मार के खाते हैं उसकी जो खाल होती है, उस खाल के अंदर दूद को जमाते हैं, क्योंकि वह ठंड बहुत जादा होती है, तो सिर्फ खाल वाला जो बटन होता है, जो खाल वाला टंबलर होता है, उसके अंदर ही दही जमती है, वो भी कई दिन में, और फिर उस दही को ऐसे करके हिलाते हैं, औ तो खाल के इतने ज़्यादा इस्तमाल थे कि जिनके पास खाल होती थी वो बहुत रिच लोग और बहुत बड़ी अलोग माने चाहते थे इसलिए कोई ये प्रसंद करता है कि बहुत बिक्रो बिहार में मास खा सकते हैं अधूरा प्रसंद है उसकी नियत अच्छी नहीं है जानकारी के हिसाब से तो वो खुद भी सोच सकता है कि पूरा-पूरा खाल का बना हुआ है पूरा-पूरा मास का बना हुआ है पूरा-पूरा सरीर में मासी मास भरा हुआ है खोनी-खोन भरी हुई है गंदी-गंदी भरी हुई है थोड़ा सोच लेता तो प्रसर ही नहीं करता मगर राजनीतिक, कूटनीनीतिक, सत्ता परिवतन के लिए आज भी लोगों के दिमाग में ये बात डाली जाती है कि मास अच्छा है या मास खराब है आप इस मास वाले चैप्टर को क्लोज कर दीजे क्योंकि अगर आप कलोज नहीं करेंगे तो फिर अपने से सुरू कीजे कि आप मास के बने हुए है आप जो दिन्राद दूसरे को प्यार कर रहे हैं आप किस कर रहे हैं आप चाट रहे हैं मास खा रहे हैं दरसलाब और आप जो दूद और दही खा रहे हैं क्योंकि जो जमीन से प्राप्त होता है वो बंसपती होता है और जो जानवर से प्राप्त होता है वो मास में आता है तो जानवर से दूद और दही भी प्राप्त होता है खून प्राप्त करें या दूद प्राप्त करें दोनों जानवर से मिलता है अंडा प्राप करें वो भी जान जानवर से मिलता है तो जानवर दूद जितने भी लोग पीते हैं या मा का दूद पी रहा है बच्चा तो वो सरीर का ही एक हिस्सा पीता है वो मास से ही बनता है उसके प्रोटीन में बिलकुल मास जैसे गुण होते हैं दूद को जलाओगे या मास को अगर तेज आँच पर जलाओगे तो दोनों की स्मेल, दोनों की बदवू या खुश्वू एक जैसी आती है आप ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा कि दोनों लगबग स्विमिलर है इस प्रसंड में कोई ऐसी चीज नहीं है सिवाए इसके कि ये तुछ नीती है धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर, अपने यूटूब पर, अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रियल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं उसका वीडियो ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं, ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे. हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं, उन बातों को हम सरल भासा में, आम भासा में आप तक पहुँचा देते हैं. अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको print कर कर या इसको load कर कर या डाउनलोड कर कर या इसको टीवी में बच्चों को दिखा कर या किस ठिम को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुचाएं। धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान, धम को देना, सब्ही देने में, यानि जितना भी हम किसी को देते हैं, दान देते हैं, उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचिन है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद करता विडियो बनाकर आपको खुब लाब देगा संगं सरेण गच्छामू संगं सरेण गच्छामू तूथियं पि बुद्धन सेण गच्छामू दूतियं पी गुतंग सनंगच्छामी दूतियं पी धम्मंग सनंगच्छामी दूतियं पी गुतंग सनंगच्छामी दूतियं पी धम्मंग सनंगच्छामी दूतियं पी धम्मंग सनंगच्छामी दूतियं पी धम्मंग सनंगच्छामी